राधे कृष्णा दोस्तों, आज आप पढ़ने वाली हो हमारे चैनल पर new chapter chapter number fourteen statistics class tenth ठीक है? सबसे पहले बता देती हूँ इस चैप्टर में क्या डिलीट हुआ है, ठीक है? स्टेप डेविएशन जो है वो डिलीट हो चुका है, ठीक है? और कॉम्युलेटिव फ्रिक्वेंसी का ग्राफ डिलीट हो चुका है, ठीक है? चलो आप शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आपको इस वीडियो को एंड तक देखना है अगर आपको सब कुछ समझना है, ठीक है? अच्छा, अब इसके बाद क्या करने वाले हैं हम इस वीडियो में, हम इस वीडियो में आपका इंट्रोडक्शन करेंगे statistics का, साथ ही साथ एक्सरसाइज 14.1 भी कंप्लीट खलास कर देंगे, ठीक है। हो सकेगा तो मैं आपको ये थ्री शॉर्ट में या टू शॉर्ट्स में कंप्लीट करवा दूंगी ये चैप्टर, ठीक है। ये बहुत ही मज़ेदार चैप्टर है। चलिए आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले गाइस आपके यहाँ पर एक्सरसाइज 14.1 या 14.2 या 14.3 में आपको क्या दे रखा है, यहाँ पर ग्रुप डाटा होगा, अनग्रुप डाटा होगा, रॉ डाटा होगा। तो आपको पहले मैं वो चीज़ क्लियर कर देती हूँ कि ग्रुप डाटा क्या होता है, अनग्रुप डाटा क्या होता है, भाई रॉ डाटा क्या होता है, ठीक है। चलो अच्छा, सबसे पहली बात आपको ये क्या दे रखा है, ये जो डाटा दे रखा है आप इसे क्या समझ सकते हो, ग्रुप्ड दे रखा है, ठीक है। क्योंकि देखो 10 से 20 के में तीन फ्रिक्वेंसी है, दो बीस से 30 के बीच में चार फ्रिक्वेंसी है, 30 से 40 के बीच में, 30 से 40 के बीच में टू फ्रीक्वेंसी है, 40 से 51, 50 65, ठीक है। तो ये क्या है आपका ग्रुप डाटा है, ठीक है। अब हम इस वाले डाटा पे बढ़ते हैं, तो ये वाला डाटा कौन सा है, ये वाला डाटा आपका अनग्रुप डाटा है, ठीक है, क्योंकि ये ग्रुप्ड नहीं है, इसमें कोई भी ग्रुप नहीं बन रहा है, ठीक है। आपको बनाना पड़ेगा, अब ये अनग्रुप्ड है, आपको ग्रुप में इस तरीके से बनाना पड़ेगा। और ये क्या है आपका, ये है आपका रॉ डाटा, ठीक है। समझ आए तीन तीन डाटा कौन कौन से आपके चैप्टर के अंदर है। अब आगे बढ़ते हैं। अब हम अब हमें समझना है कि इस चैप्टर में हम पढ़ने क्या क्या वाले हैं। हम इस चैप्टर में पढ़ेंगे हमारा मीन, मीडियन और मोड, ये तीनों चीज़ हमें हमें एट से पढ़ते आए हैं, ठीक है। एट से नहीं, अब तो ये सेवन से भी शायद शुरू हो गई है। सो, ये आपके बहुत ही ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। अब हम इसे शुरू करते हैं कि हमें कैसे कैसे फॉर्मूले दिए गए हैं, ठीक है। पहले आपका मीन आता है, तो मीन में आपका एवरेज आता है, एवरेज वाला जो फॉर्मूला लगता है वही फॉर्मूला लगता है, बस थोड़ा सा सिग्मा वगैरह जो है वो आया है थोड़ा सा, ठीक है। तो मीन में आपके निकालने के दो मेथड है, तीन मेथड से पहले आप दो हो गए हैं, तो मैं अभी आपको दो मेथड बताती हूँ, कौन सा, डायरेक्ट मेथड और अज्यूम मीन मेथड, ठीक है। अच्छा, बात करते हैं मीडियन का। मीडियन का हमारा एक ही फॉर्मूला है और मोड, मोड का भी फॉर्मूला है, ठीक है। तो हमें इस चैप्टर में हमारे चार फॉर्मूले बेसिकली याद करने होंगे। अच्छा, यहाँ पर आपको एक और चीज़ बता देती हूँ कि यहाँ पर आपका क्लास इंटरवल है, ये फ्रीक्वेंसी, यहाँ पे एक्स आई और सी एफ क्या है, सी एफ आप सभी को पता है one and only cumulative frequency, ठीक है। आपको पता है कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी ग्राफ डिलीट हो गया, तो हमें वो नहीं पढ़ना है। अभी हमें क्या पढ़ना है, इसे कैसे निकालते हैं, ठीक है। तो कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे निकालते हैं वो समझो अब आप, ठीक है। सबसे पहले देखो एक्स आई निकालना है आपको, ठीक है। तो एक्स आई निकाल लेते हैं। आपके जो यहाँ पर बीच में जो नंबर गिवन होगा ना, जैसे आपको यहाँ दे रखा है, जैसे आपको यहाँ दे रखा है, ओके ओके। सो ये क्या है आपका, ये है आपका नंबर ऑफ स्टूडेंट। तो ये है क्या, ये आपका है क्या, आपका एफ आई यानी कि फ्रिक्वेंसी, ठीक है। यहाँ पे तो एक्स आई दे रखा है, ये एफ आई एक्स आई कैसे निकालते हैं ये भी मैं ज़रूर बताऊंगी। ऐड नहीं करा कोई बात नहीं, यहाँ पे भी ऐड कर देती हूँ मैं। एफ आई एक्स आई हमें निकालना है अब यहाँ पर, ठीक है। सब कुछ निकालते हैं अभी हम। सबसे पहले आपको ट्वेंटी और टेन को क्या करना है, ट्वेंटी क्या है हमारी लोअर केस है और टेन क्या है हमारा अपर केस, ठीक है। सॉरी उल्टा बोल गई मैं, ट्वेंटी हमारा अपर केस है और टेन क्या है हमारा लोअर केस है, ठीक है। तो यहाँ पे फॉर्मूला क्या होता है, यहाँ पे और फॉर्मूला आपका होता है, देखो आपका बुक में फॉर्मूला दे रखा है upper case limit plus lower के सॉरी लोअर केस लिमिट, ठीक है। अब इसे ऐड कैसे करते हैं वो आपको मैं बताती हूँ, ठीक है। अब आपका जो यहाँ पे टेन है, जैसे यहाँ पे आपका टेन दे रखा है मैंने, तो वो क्या है, टेन है आपका अपर केस लिमिट, ठीक है। टेन क्या है आपका अपर केस लिमिट है और ट्वेंटी क्या है आपका लोअर केस लिमिट। तो आप इसे लिखोगे कैसे, आपका फॉर्मूला ये है, ठीक है। आपका फॉर्मूला क्या कहता है, क्लास मार्क निकालने के लिए आपको आपका एक्स आई निकालना है आपको, ठीक है। तो एक्स आई कैसे निकलेगा आपका, एक्स आई निकलेगा आपका upper case limit plus lower case limit upon में टू, ठीक है। तो ten plus two twenty upon में टू, ठीक है। तो ये बेसिकली क्या आ जाएगा आपका फिफ्टीन। तो आपको करना क्या है, ये होता क्या है, क्या चीज़ है ये, आपको बेसिकली यहाँ पर एक्स आई आपको निकालने का एक ही तरीका है, आपको इन क्लास इंटरवल के बीच का नंबर लेना है। जैसे अभी हमारा फिफ्टीन आया है तो आपको ये पता है कि टेन ट्वेंटी के बीच में आपका फिफ्टीन ही होता है बीच का नंबर, तो आपको क्या लिखना है यहाँ पर फिफ्टीन लिख देना है, ठीक है। अच्छा, अब ट्वेंटी से थर्टी के बीच में मैं बात करूँ तो ट्वेंटी फाइव, फिर थर्टी फाइव, फिर फोर्टी फाइव और फिर फिफ्टी फाइव, ठीक है। समझ आ गया कैसे निकाला, ये भी बता दिया आपको मैंने। अब हम चलते हैं हमारे एफ आई और एक्स आई, फिर हम निकालेंगे सी एफ। तो एफ आई एक्स आई का मतलब क्या है कि अब हमें थ्री को फिफ्टीन से इंटू कर देना है, ठीक है। सो आपको थ्री इंटू फिफ्टीन कितना होता है, आपका होता है फोर्टी फाइव, ठीक है। ट्वेंटी फाइव इंटू फोर कितना होता है हंड्रेड, टू इंटू थर्टी फाइव कितना होता है, ये आपका होता है थर्टी फाइव इंटू टू क्या होता है आपका होता है सेवेंटी, और one into forty five forty five, और आपका फिफ्टी फाइव इंटू फाइव ये टू two hundred and seventy five. ठीक है, समझ आ गया कैसे करा? अच्छा, अब आगे बढ़ते हैं। अब हमें निकालना क्या है, अब हमें निकालना है कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी। ठीक है, सो कॉम्युलेटिव फ्रीक्वेंसी कैसे निकालते हैं अब ये सीखो। गाइस, हमें सी एफ निकालने के लिए हमारी फ्रीक्वेंसी को ऐड करना पड़ता है। ठीक है, जैसे अभी फर्स्ट है, फर्स्ट को आपको ऐसे ही लिखना है, थ्री प्लस फोर कर देना है फिर। ठीक है, तो थ्री प्लस फोर अगर मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखाऊं कैसे कर रही हूँ मैं, ये देखो आप, थ्री को ऐसे लिख देना है, फर्स्ट को आपको फर्स्ट को ऐसे लिख देना है, सेकेंड में आपको फर्स्ट के साथ ऐड कर देना है, थ्री प्लस फोर सेवन। ठीक है, सेवन प्लस टू नाइन। ठीक है, फिर आपको ये तीनों ऐड कर देने हैं, फिर आपको ये चारों ऐड कर देने हैं टेन। ठीक है, फिर आप पाँचों ऐड कर दो, दस में से पाँच कर देंगे तो कितना हो जाएगा पंद्रह। ठीक है, समझ आ गया आपको? इस तरीके से आपका क्या निकलेगा, सी एफ निकल आ जाएगा। अगर सी एफ नहीं आया समझ तो दोबारा समझा देती हूँ। सी एफ कैसे निकालते हैं, फर्स्ट आपको फ्रीक्वेंसी देखनी होती है, फर्स्ट की फर्स्ट रहती है। ठीक है, जो भी फर्स्ट फ्रीक्वेंसी दे रखी होती है वही फर्स्ट अच्छी रहती है सी एफ आपकी। सेकंड में आपको सेकंड वाली वैल्यू को फर्स्ट वाली वैल्यू के साथ ऐड करना पड़ता है, जैसे मैंने किया फोर प्लस थ्री सेवन। आगे मैंने फोर, जो हमारी थर्ड वाली थी, जो हमारी थर्ड फ्रिक्वेंसी दे रखी थी, हमें उसे आप उसकी ऊपर वाली दोनों के साथ ऐड कर देना है। तो हमें पता है सेवन आया था, सेवन प्लस टू कर देंगे नाइन आ जाएगा। ठीक है, उसके बाद हमारी हमने देखी है चौथी वाली, फोर्थ यानी कि फोर्थ वाली क्या करना है, ऊपर वाले तीन के साथ ऐड कर देना है, नाइन प्लस वन टेन। फिर हमें देखा फिफ्थ वाली, फिफ्थ वाली के साथ भी सेम करना था, हमें ऊपर चारों के साथ उसे ऐड कर देना, टेन प्लस फाइव फिफ्टीन। समझ आया कैसे आया? चलो बहुत ही अच्छी बात, आपका ये सब कुछ फंडा क्लियर हो गया है। ठीक है, अब हमारा कॉन्सेप्ट क्लियर हो गया है। अब हम आगे बढ़ते हैं और करते हैं शुरू हमारी वन एंड ओनली एक्सरसाइज 14.1। और गाइस अगर आपको डायरेक्ट और अज्यूम मीन मेथड के शॉर्ट्स चाहिए वो तो मैं डालूंगी डालूंगी, तो चलो उसके लिए आपको मुझे पूछने की ज़रूरत नहीं है, आप शॉर्ट्स देखा करो। ठीक है, अब शॉर्ट्स में क्या देखना है आपको, आपको क्या करना है, आपको पहले मेरी वीडियो देखनी है। शॉर्ट्स क्यों डाल रही हूँ मैं ये समझो पहले। मैं शॉर्ट्स हर चैप्टर के, हर चैप्टर के तो नहीं, एक्सरसाइज 8.4 का डाला है, आप इसका भी डालूँ क्योंकि इसमें आपके फॉर्मूलेज के शॉर्ट्स डालना बहुत ज़रूरी है, क्योंकि बहुत बच्चे इसी को मिस करते हैं पेपर के अंदर। तो मैं क्या करूँगी, मैं सारे चैप्टर की ना फॉर्मूला शीट बना दूंगी, ठीक है, और उन सबको मैं शॉर्ट्स में डाल दूंगी। आप उसको देखते रहना, बार बार सुनते रहना, गाने को सुनना और आपका वो जो सामने लिखा होगा उस मटेरियल को पढ़ लेना। देखा कितना अच्छा हुआ आपके साथ। चलो अब आगे बढ़ते हैं, हम सबसे पहले समझेंगे डायरेक्ट मेथड। डायरेक्ट मेथड में क्या होता है। डायरेक्ट मेथड बड़ी बहुत ही ज़्यादा इजी होता है। डायरेक्ट, डायरेक्ट मेथड में आपको कुछ करना नहीं होता है, क्या नहीं करना होता है, अब देखो कैसे करते हैं।
गाइस देखो डायरेक्ट मेथड के लिए हमें एग्जाम्पल लेना होगा और हम एग्जाम्पल लेंगे हमारा पहले वाला ही। कौन सा वाला एग्जाम्पल? ये एग्जाम्पल लेंगे हम गाइस, ठीक है। दिख रहा है आपको? अच्छा, हमें इसमें क्या चाहिए? हमें अभी इसमें सी एफ नहीं चाहिए तो हम सी एफ को इग्नोर कर देंगे। हमें क्या चाहिए? हमें चाहिए हमारा ये पूरा टेबल, ठीक है। सी एफ को छुपा दिया मैंने। क्या चाहिए? Class interval, frequency, X I और एफ आई एक्स आई, ठीक है। तो हमें ये चाहिए। सबसे पहले हमारा जो फॉर्मूला होता है वो आपको मैं लिख के बताती हूँ, ठीक है। तो डायरेक्ट मेथड का हमारा फॉर्मूला होता है सिग्मा एक्स आई, एक्स के ऊपर डैश डालते हैं हम, ठीक है। और उसके बाद क्या लिखते हैं? Sigma F I into X I upon में F I F I, okay, summation F I. अब ये है क्या? ये जो थी, ये दिख रहा है ना आपको, ये कुछ नहीं है, इसे बोलते हैं हम सिग्मा। क्या बोलते हैं? सिग्मा, समीशन, ठीक है, समीशन बोलते हैं। समीशन यानी कि जोड़ देना, ठीक है, एडिशन, ठीक है। तो हमें क्या करना पड़ेगा अभी, हमें किसका करना है? ये जो पूरा हमारा एफ आई एक्स आई आया ना, इसका हमें ऐड टोटल कर देना और फिर एफ आई का टोटल कर देना है, ठीक है। चलो टोटल कर लेते हैं अब हम। तो सबसे पहले हमें टोटल करना है एफ आई और एक्स आई का। सो एफ आई और एक्स आई का टोटल कर लेते हैं हम अब, और एफ आई का कर लेते हैं टोटल। तो ये कितना आया था आपका? ये आया था सात, सात और दो नौ, नौ और एक दस, दस और पाँच पंद्रह, ठीक है। ये कितना आया था? ये कितना आएगा अब हमारा? पाँच पाँच दस पंद्रह, ठीक है। पंद्रह लगा रहा एक ऊपर, पाँच पाँच ये आपका सात बारह, ठीक है। बारह और चार आपका सोलह, सोलह और आपका सात कितना हो गया? ट्वेंटी थ्री हो गया ये आपका, ठीक है। अच्छा यहाँ पर दो लग गया आपका, तीन और ये तीन पाँच, फाइव थर्टी फाइव हमारा एफ आई एक्स आई है। एक बार मैं चेक कर लेती हूँ कि गलती हो गई तो, है ना। पाँच और दस पंद्रह, ओके, पाँच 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 यानी कि पंद्रह, ये पाँच आपका, ठीक है, पाँच और सात आपका बारह, ठीक है, बारह और बारह और चार आपका सोलह, सोलह और सात आपका तेईस, ठीक है, ट्वेंटी थ्री आपका ट्वेंटी टू आपको ऊपर चला गया, तीन चार पाँच, भाई करेक्ट है हमारा ये, ठीक है। आप भी देख लो, करना है कर लो, ठीक है। इसी टेबल से हम निकालेंगे हमारा मीन। डायरेक्ट मेथड मेथड करेंगे हम और अज्यूम मीन मेथड, दोनों में हम इसी एग्जाम्पल को लेंगे जो हमने लिया है। और ये क्या है गाइस? ग्रुप डाटा है ये आपका, ठीक है। चलो अब आगे बढ़े, करें, सॉल्व करना शुरू करें, चलो करते हैं। सो गाइस देखो मैंने लिख लिया है, ठीक है, जैसे कि आपको दिख रहा है। तो अब इसे हम कट कर देते हैं क्योंकि ये हो जाएगा तीन से और ये वन और आपका थ्री बचा, ठीक है, थ्री नीचे आ जाएगा आपका, फिर ज़ीरो लग जाएगा यहाँ पर और सेवन, ठीक है, और आपका ये किससे जाएगा फिर थ्री और one hundred seven. So guys one upon one hundred and seven divide by three करेंगे तो आपको दिख रहा है ये थ्री से जाएगा, ये थ्री से जाएगा, फिर पाँच आ जाएगा और फिर पॉइंट लगेगा, फिर आपको जाएगा सिक्स से, और हाँ फिर लगातार आपका सिक्स से जाएगा तो आपको ये कितना आ गया, आपको ये आ गया thirty five point six six six, यानी कि x dash is equals to thirty five point six six पर बार आ गया। ये आपका मीन है डायरेक्ट मेथड से, ठीक है। अब आपको निकालने की ज़रूरत नहीं है इसे आगे, आप या तो इसको thirty five point six seven भी कर सकते हो या फिर थर्टी पॉइंट ऐसे भी कर सकते हो, छोड़ भी सकते हो, ठीक है। अच्छा अब आगे बढ़ते हैं, अब हम करते हैं हमारा अज्यूमिंग मीन मेथड, ठीक है। अज्यूम मीन मेथड, गाइज नहीं समझ आए तो प्लीज़ वीडियो को रिवाइंड करके ज़रूर देखना, ठीक है, और इसके शॉर्ट्स में ज़रूर डालूंगी आपके लिए, ठीक है। चलो हाँ, तो अब है, और गाइज उस शॉर्ट्स को तो कम से कम आप शेयर कर ही सकते हो ना, जो बच्चा आपकी क्लास में या आपको आपको लगता है कि वो बच्चा कम है थोड़ा maths में, तो आप उसको शेयर कर सकते हो कि ले भाई या ले बहन तू इससे पढ़ ले, ठीक है। चलो अज्यूमिंग मीन मेथड करते हैं अब हम। What is assuming mean method, ठीक है। अज्यूमिंग मीन मेथड होता क्या है, देखो नाम से पता चल रहा है आपको कि हम यहाँ पर अज्यूम करते हैं, ठीक है। कोई भी एक मीन को हम क्या करते हैं, अज्यूम करते हैं, ठीक है। सो गाइस देखो मैंने यहाँ पर अज्यूमिंग मीन मेथड के लिए ना, मैंने यहाँ पे जो पिछले वाली जो टेबल थी ना हमारी, ये वाली टेबल, इसको मैंने दोबारा बना लिया है, ठीक है। चलो अब क्योंकि हमें बारह पीछे पेज टर्न नहीं करना पड़ेगा, क्योंकि हमें यहाँ पर हमारा डी आई और F I into D I भी करना है, ठीक है। चलो इन्हें करते हैं फिर। अब अब देखो यहाँ पर हमारा जो अज्यूमिंग मीन मेथड होता है ना, उसको भी करने का ना एक फॉर्मूला होता है। अब वो कैसा फॉर्मूला होता है ये देखना भी आप, ठीक है। बहुत ही एक्स, जैसे आपने ऊपर एक्स डैश लिखा ना, यहाँ पर ये जैसे करा हमने, ये देखो दिख रहा है आपको, ये सॉरी ये देखो एक्स डैश लिखा ना, यहाँ पे आपको डी डैश लिखना है, ठीक है। और फिर बिल्कुल सेम है, अब जहाँ पर एक्स होगा वहाँ पर आपको डी कर देना है, ठीक है। तो क्या हो जाएगा आपका वो वो आपका फॉर्मूला अभी मैं बताऊंगी। देखो ये देखो ऐसा हो जाएगा, डी का पर आपने क्या कर दिया, आपने एक्स को रिप्लेस कर दिया, क्या लिख दिया आपने, लिख दिया डी डैश, ठीक है। उसके बाद आपने सिग्मा लगाया, उसके बाद आपने F I into D I लिख दिया, यहाँ पे एक्स लिखा करते थे तो डी आ गया, ठीक है। और नीचे सेम रहेगा sigma into F I, सिवाय सिग्मा एफ आई, ठीक है।
सबमिशन ऑफ एफ आई, ठीक है। चलो अब आगे बढ़े, करें आगे, चलो करते हैं फिर। सो यहाँ पे सबसे पहले आपको पता है कि आपको एफ आई का भी निकालना पड़ेगा, तो सिग्मा तो निकाल लेते हैं हम इसको, पता ही है हमें 15, ठीक है। यहाँ पर क्या है, ये क्या है, यहाँ पर गाइस हमने अज्यूम कर लिया है। क्या अज्यूम कर लिया है? अरे गाइस हमने बीच वाले को ना अज्यूम कर लिया, हमने एक्स आई को हमने देखा, हमने अभी कुछ नहीं देखना है, हमने अभी क्या देखना है, हमें देखना है एक्स आई के नंबर जितने भी दे रखे हैं, चाहे वो 8 दे रखे हैं, चाहे वो 6 दे रखे हैं, चाहे वो 5 दे रखे हैं, बीच का नंबर चूज़ करना है। बीच का नंबर चूज़ कर लिया हमने, क्या है वो 35, ठीक है। अब गाइस आप ही के बुक का एक मैं एग्जांपल दिखाना चाहूँगी, ठीक है। ओके, एक बार लेकर आ जाने दो बुक को, ठीक है। अब आपको ऊपर वाली टेबल दिखेगी नहीं, दिख रही है? हाँ, अब आपको ये एक्स आई दिख रही है, एक्स आई यहाँ पर देखो, ये मैंने ऐसी कोई ले लिया है, ठीक है। आपका बुक का एग्जाम्पल है, ये बुक का एग्जाम्पल है आपका, ठीक है। आपका पेज नंबर है इसका 263, और यहाँ पे देखो आपको ये एक्स आई दिख रही है, यहाँ पर आपको कितना नंबर दिख रहे हैं, पूरे आपको 6 नंबर दिख रहे हैं, ठीक है। तो आपको कौन सा नंबर लेना है, आपको ऊपर वाला नंबर लेना है 47 वाला, 47.5 वाला। आपको क्या करना है, बीच वाला नंबर लेना है आपको, ठीक है। और उस बीच वाले नंबर से आपको क्या करना है, आपको अपने सारे एक्स आई को माइनस करना है। यानी कि अगर मैं 47.5 लेती हूँ यहाँ पर, तो मुझे 47.5 को जो एक्स आई है 17.5, इसको हमें माइनस करना है इससे, फिर 32.5 माइनस 47.5, ठीक है। उसके बाद क्या माइनस होगा, 62.5 माइनस 47.5, 77.5 माइनस 47.5, 92.5 माइनस 47.5। अभी कुछ समझ नहीं आएगा, बट यहाँ से आप कुछ अंदाज़ा लगा सकते हो कि कैसे करना है। चलो अब हम करते हैं जो हमारा एग्जाम्पल है उसके साथ, ठीक है गाइस। चलो शुरू करते हैं फिर हम। अब मैंने बुक कर दिया है ऊपर। अब आप देखो यहाँ पर डी आई, यहाँ पे आपको इस तरीके से टेबल बनानी जब आप अज्यूमिंग मीन मेथड कर रहे हो, ठीक है। अब ये कब करते हो आप, जब छोटी कैलकुलेशन है तब आप डायरेक्ट मेथड यूज़ कर सकते हो, जब बहुत बड़े बड़े नंबर दे रखे होते हैं तब आप क्या यूज़ कर सकते हो, अज्यूमिंग मीन मेथड, ठीक है। चलो अभी हम करें इसे, अब करते हैं। तो डी आई क्या है, X I minus thirty five, क्योंकि मैंने बीच में क्या लिया है, 35 लिया है, ठीक है। यहाँ पे देखो 2 थे, नीचे भी 2 थे, यहाँ पर हमने बीच का नंबर देखा और 35 लिख दिया। तो एक्स आई सबसे पहले क्या है, 15 माइनस 35। सो गाइस 15 माइनस 35 कितना होगा आपका, माइनस ट्वेंटी, ठीक है। सो लिख देते हैं अब हम, अच्छा ये भी लिख दिया। अब 25 माइनस 35 कितना होता है, 25 माइनस ना 35 कितना, माइनस टेन हो जाएगा। ये माइनस ट्वेंटी है तो ये माइनस टेन हो जाएगा, ठीक है। अच्छा ओके, मैं लिख लेती हूँ, पेन गिर गया। Minus ten, thirty five minus thirty five zero, forty five minus thirty five ten, fifty five minus thirty five twenty.
समझ आया? आ गया होगा ना अब तक तो? हाँ तो आ चुका होगा अब तक तो, ठीक है। आपको ये बस ये ध्यान रखना है कि आपको सबसे पहले जब अज्यूमिंग मीन मेथड कर रहे हो ना, D I is equals to X I minus आपका बीच का नंबर जो आपने लिया एक्स आई में से, और आपको एफ आई का भी तो यूज़ करना है। अरे ये भी कर लेते हैं अभी यूज़ हम। अब आपको क्या करना है, F I into D I करना है। F I into D I क्या बोल रही है ये? अरे गाइज फ्रीक्वेंसी दे रखी है, ये हमें करनी है इंटू किसके साथ, ये डी आई के साथ। ये हमारा डी आई आ गया है, इनके साथ आपको इसको इंटू करके इस वाले कॉलम में लिख देना है। चलो करते हैं, twenty minus twenty into three, sixty minus sixty, four into minus ten यानी कि minus forty, two into zero zero, ठीक है, one into ten ten, one five into twenty hundred, ठीक है, फाइव इंटू हंड्रेड कितना, ओके सॉरी मैं क्या बोल रही हूँ, फाइव इंटू ट्वेंटी आपका कितना होता है, हंड्रेड, ठीक है। तो अब करें आगे, चलो अब आगे बढ़ते हैं। अब हमें क्या करना है, अभी हमें सबमिशन निकालना है, क्योंकि हमें पता है हमारा फॉर्मूला क्या कहता है यार, ये फॉर्मूला, फॉर्मूला क्या कहता है, summation summation F I into D I upon में एफ आई, ठीक है। तो करते हैं, इसका भी समीशन निकाल लेते हैं। ये क्या है, माइनस माइनस प्लस, ठीक है, हंड्रेड हो गया, हंड्रेड एंड टेन और हंड्रेड एंड टेन आपका हंड्रेड, हंड्रेड एंड प्लस कर लो, two hundred, two hundred ten हो गया, ठीक है, समझ आया। चलो आगे बढ़ते हैं अब हम गाइस। अब हमें हमारा फॉर्मूला लिख देना है, क्या कुछ नहीं करना है अब तो। सम ये डी आई लिख दिया, क्या आपका निकालना है आपको F I into D I यानी कि two hundred and ten upon में फिफ्टीन, ठीक है। टू हंड्रेड एंड टेन आपने इतना कर लिया है। सो, आपको पता है कि अब आपको क्या करना है, डिवाइड करना है। तो गाइस ये डिवाइड वाला काम आप खुद कर सकते हो या मैं करके दिखाऊं? करके दिखाना पड़ेगा, अब तो करना पड़ेगा ही, चलो कोई बात नहीं, कर देते हैं। बट अगर आपको टेबल्स मल्टीप्लिकेशन की ट्रिक नहीं पता है तो आप वो मेरी वीडियो चैनल पर जाके देख सकते हो, मैंने मल्टीप्लिकेशन पर वीडियो बना रखी है, तीन पार्ट्स उसके मैंने करके दिखाए हैं आपको, ठीक है। वो थ्री पार्ट कैसे डिवीजन में है, चैनल को सब्सक्राइब करो और बेल आइकन बटन दबाओ और जाकर मेरे चैनल पर अमेजिंग वीडियोस का मज़ा लो, ठीक है। चलो तो ये देखो आपका ये कितना है, तीन है, ये तीन से कट जाएगा, ये ये कितने से जाएगा, ये आपका फोर और ये आपका बच्चा कितना, ये तो ट्वेंटी आ गया, वन बच गया और कितना आ गया फिर ये आपका, ये आपका, ओ भाई मैं क्यों टक गई, okay so it will be forty two, yes forty two आपका थ्री आ जाएगा फिर, हाँ फोर्टी टू और अपॉन में थ्री आ गया आपका, ठीक है। तो अब ये कितने से जा रहा है, ये वन हो जाएगा ये आपका, ठीक है, और ये कितना हो जाएगा, फोर्टीन हो जाएगा, ठीक है। सो आपका फोर्टीन आंसर आ गया है।
आगे बढ़े तो ये आपका क्या आ गया है, आपका ये अज्यूमिंग मीन मेथड से आपका मोड, इसका आपका मीन आ गया है, ठीक है। आपके आंसर अलग अलग आएंगे क्योंकि आपका फॉर्मूला अलग अलग है, ठीक है। चलो अब आगे बढ़ते हैं हम, और आपको यहाँ से अब मैं करवाने चलूँगी एक्सरसाइज आपकी 14.1, ठीक है। चलो करते हैं, या फिर यहीं पे वीडियो एंड कर देते हैं, क्योंकि देखो गाइस आपको मैंने इंट्रोडक्शन दे दिया है। 14.1 मैं नेक्स्ट वीडियो बनाऊंगी, क्योंकि अभी मुझे आपको यही सब समझाना था। तो मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में, और हमारी एक्सरसाइज 14.1 वहाँ पे खल्लास कर देंगे, ख़त्म कर देंगे, और मज़ेदार वीडियो आने वाली है आपके एक्सरसाइज 14.1 पर। Don't miss it. Next video will be on exercise 14.1 class 10th NCERT solution will be there, और बहुत ही मज़ेदार धमाकेदार वो वीडियो होने वाली है। और आई बटन पर क्लिक करके सारी वीडियोस को मज़ा लेते रहना, ठीक है। और इसी तरीके से मेरे चैनल पे बने रहना, और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर देना, और बेल आइकन बटन ज़रूर दबा देना, और वीडियो अच्छी लगी गाइस तो लाइक कर देना, और हाँ गाइस कमेंट करके ज़रूर बताना कि आपको वीडियो कैसी लगी, समझ आया कि नहीं आया सब कुछ आपको, ठीक है। Thank you.